हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज 10 मई को SSC MTS के आखिरी तीसरे शिफ्ट का एग्ज़ाम भी समाप्त हो गया है। तीसरे शिफ्ट का एनालिसिस करने वाले हैं। 100% जो रियल क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे आज तीसरे शिफ्ट में, वो सभी क्वेश्चन लेकर आया हूँ एक बार फिर से। तो वीडियो को इस बात पे लाइक के साथ शुरू कीजिएगा। जिन्होंने भी इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, जितने भी मेरे प्यारे दोस्त वीडियो देख रहे हो, एक साथ लाइक बटन को दबा दीजिएगा। लाइक करने के साथ साथ वीडियो को सभी दोस्तों तक पहुंचाने के लिए शेयर भी कर देना और रोज़ाना एमटीएस का एनालिसिस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि पूरा एनालिसिस देखना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, जिनका भी आगे एग्जाम होना बाकी है, क्योंकि क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, आसान क्वेश्चन था, काफ़ी बार हमने प्रैक्टिस सेट में भी किया है ये क्वेश्चन। बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो इसका सही उत्तर होगा ये आपका विटामिन बी वन की कमी से होने वाला रोग है, तो विटामिन बी वन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आया था, वित्तीय वर्ष की अवधि क्या होती है? यानी कि आपसे पूछा गया था कि जो वित्तीय वर्ष होता है वो कब से कब तक होता है। तो यह एक वर्ष की अवधि को बोलते हैं। यह एक अप्रैल से शुरू होकर अगले साल की इकतीस मार्च तक समाप्त होता है। यानी कि मान लीजिए अगर मैं आपको 2023 का वित्तीय वर्ष बताऊं तो इसे अपने काउंट करेंगे एक अप्रैल, सॉरी, एक अप्रैल 2023 से इकतीस मार्च 2024 तक, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा था, रिपीटेड सवाल है, ये भी रिपीट हो रहा है, चौथी बार रिपीट हो रहा है ये इस एग्जाम में। अनुच्छेद 25 से 28 ये किससे संबंधित है? तो इसमें हमें मिलता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आया था, दशहरा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो दशहरा को हम विजयालक्ष्मी बोलते हैं, ठीक है। तो विजयलक्ष्मी आपका यहाँ पे, सॉरी विजयादशमी, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम इसको आयुध पूजा के नाम से भी जानते हैं, पर स्टूडेंट ने कहा कि ऑप्शन में आयुध पूजा नहीं था, ऑप्शन में विजयादशमी दिया गया था, तो विजयादशमी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आया था, आलमगीर की उपाधि किसने धारण की थी? तो आपको बता दूं, मुगल बादशाह है औरंगजेब ने आलमगीर की उपाधि धारण की थी, तो औरंगजेब आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया किसने लिखी है? हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया पुस्तक को लिखा है जेम्स मिल ने, तो जेम्स मिल आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। वीडियो को पूरा देखिएगा, क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, हर शिफ्ट में लगभग आपके तीन से चार क्वेश्चन पिछले वाली शिफ्टों से ही आते हैं। और हमारी प्रैक्टिस सेट से लगभग मैंने हर शिफ्ट में देखा है एक चीज़ कि हमारी जो प्रैक्टिस सेट है जिसमें मैंने आपको लगभग सौ वीडियो बनाई थी आपके लिए, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसमें आप चेकआउट कर लीजिएगा। उन सौ वीडियो से हर शिफ्ट में आपके कॉमन है आठ से दस क्वेश्चन हर शिफ्ट में डिट्टो पूछे जा रहे हैं, तो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा एक बार। एक क्वेश्चन आया था, भारतीय मसाला केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका कोझिकोडा, कोझिकोड केरला में स्थित है, ठीक है, तो कोझिकोड केरला आपका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन आया था, पी आर श्रीजेश का संबंध किस खेल से है? पी आर श्रीजेश ये भारतीय हॉकी के खिलाड़ी हैं और ये गोलकीपर की भूमिका में खेलते हैं, तो गोलकीपर हॉकी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आया था, इनमें से किसे भोर का तारा कहा जाता है? भोर का तारा तो आपको पता चल गया होगा, शुक्र ग्रह को बोलते हैं भोर का तारा, तो शुक्र ग्रह राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आया था, जोगाई चोलाम नृत्य किस राज्य से, किस राज्य से संबंधित एक शैली है नृत्य की? तो जो जोगाई चोलाम नृत्य की शैली है ना, ये मणिपुर राज्य से संबंधित है, तो मणिपुर आपका करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आया था, राज्य का मुखिया कौन होता है? या फिर इसे अपने ऐसे भी बोल सकते हैं, जो राज्य का कार्यकारी जो होता है, जो कार्यकारी वाहक होता है, वो राज्यपाल को बोला जाता है, ठीक है। और देश का अगर पूछ ले आपको पूरे भारत देश का, तो वो होगा राष्ट्रपति। हमसे राज्य का पूछा है इसलिए राज्यपाल आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आया था, मसाला बोर्ड का मुख्यालय, ये अपने कर चुके हैं, मैंने आपको बताया था अभी। भारतीय मसाला बोर्ड भारत सरकार का एक मसालों से संबंधित विनियामक एवं निर्यात संवर्धक एजेंसी है, इसका मुख्यालय केरल के कोची में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, धोलावीरा किस राज्य में स्थित है? तो आपको बता दूं दोस्तों, जो धोलावीरा है ना, ये गुज धोलावीरा गुज, भारत के गुजरात राज्य के कच्छ जिले की भचाऊ तालुका में स्थित एक पुरातत्व स्थल है। अगर आपसे राज्य का नाम पूछा है तो गुजरात राज्य आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आया था, भारत की पार्लियामेंट का नाम क्या है? भारत की संसद को लोकसभा बोल दिया जाता है। राष्ट्रपति के पास संसद के सदन को बुलाने और प्रचार करने या लोकसभा को भंग करने की शक्ति होती है। इस वाले के ऑप्शन बताइएगा एक बार, सटीक ऑप्शन क्या थे। अगला क्वेश्चन, पुंग चोलाम लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो ये मणिपुर का एक लोक नृत्य है, तो मणिपुर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आया था कि अर्थव्यवस्था में मंदी के साथ कौन सा बेरोजगारी उत्पन्न होता है? अर्थव्यवस्था में मंदी के साथ जो बेरोजगारी आती है उसे हम चक्रीय बेरोजगारी के नाम से जानते हैं, तो चक्रीय बेरोजगारी आपका राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन पूछा था आपसे, फॉर्मूला वन रेस 2022 किसने जीता है? तो ये सार्जियो पेरेज और मैक्स वेरस्टेपन ने जीता। बताइएगा दोस्तों ऑप्शन में सार्जियो पेरेज दिया था क्या? एक बार ऑप्शन बताइएगा आप मेरे को इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आया था, हिमालय के सबसे उत्तरी भाग को किस नाम से जानते हैं? सबसे उत्तरी भाग को हम ट्रांस हिमालय बोलेंगे। और ऐसा ही एक और क्वेश्चन बनता है, वो भी आप देख लेते हैं एक बार। हिमालय के उत्तरी पर्वत श्रृंखला को किस नाम से जानते हैं? तो जोन्स्कर, जोन्स्कर बोलेंगे। बताइएगा दोनों में से कौन सा वाला आपके एग्जाम में आया था, ट्रांस हिमालय आया था या फिर जोन्स्कर आया था?
अगला क्वेश्चन पंडित रविशंकर से पूछा था कि रविशंकर का संबंध किससे है, तो ये सितार वाद्य यंत्र बजाते हैं, सितार वादक हैं ये, सितार आपका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन पूछा था कि निम्नलिखित में से कौन सा नेशनल पार्क महाराष्ट्र में नहीं है, तो आपको बता दूं चंदोली राष्ट्रीय उद्यान, Gugamal national park, Tadoba Andhari tiger reserve, Sanjay Gandhi राष्ट्रीय उद्यान, मिजोर मन, मिन, मनवेगांव राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी जो है ना आपके महाराष्ट्र में हैं। इनके अलावा जो ऑप्शन में था वो आपको करेक्ट करना था। एक क्वेश्चन आया था नॉर्दर्न माउंटेन ऑफ इंडिया से आया था, हिमाद्री ग्रेटर हिमालय जिसे बोलेंगे, यह हिमालय की सबसे उत्तरी और सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है। यह हिमालय की एकमात्र श्रेणी है जो पश्चिम से पूर्व की ओर अपनी निरंतरता बनाए रखती है। स्पष्ट रूप से लास्ट में क्वेश्चन नहीं मिले हैं मुझे। टुवर्ड्स फ्रीडम ऑटोबायोग्राफी के लेखक पूछे थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। एक यहाँ पे सरोज वैद्यनाथन को कालिदास पुरस्कार कब मिला ये भी पूछा था, तो इन्हें मिला था, यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट है इसको सही कर लीजिएगा, 2009-10 में मिला था, ठीक है। लास्ट वाले कुछ क्वेश्चन स्पष्ट नहीं मिले हैं, पहले ही बोल रहा हूँ आपसे, तो अच्छे से याद हैं जिनको एक बार कमेंट कीजिएगा। जैसे सोना और चांदी को मिलाने से क्या बनता है, इस टाइप से कुछ क्वेश्चन था, ये वाला भी पूरा क्वेश्चन नहीं मिला है। अवसाद के कारण किस प्रकार का रोजगार, ये भी स्पष्ट रूप से नहीं मिला है मुझे। तो लास्ट में कुछ क्वेश्चन जो मैंने आपको बताए हैं, ये जिनको अच्छे से याद हैं वो कमेंट कर देना एक बार। वीडियो को आपने पूरा यहाँ तक देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को आपको ऐसे एंड नहीं करना है, वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी जितने भी वीडियो देख रहे हो अभी तक, आप सभी को वीडियो को लाइक करके जाना है अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा दोस्तों तक पहुँचाने के लिए। कल भी अगर आप ऐसी एनालिसिस देखना चाहते हैं डेली बेसिस पे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को ऑन कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।